हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। आज मैं आंवले का अचार बना रही हूँ। इस अचार की खासियत यह है कि इसको बनाने के लिए हम आंवले को पकाएंगे नहीं, कच्चे आंवले से इस अचार को बनाएंगे, जिससे कि मैक्सिमम न्यूट्रिएंट्स आपको मिल सकें। और यह अचार नॉर्मल जो आप अचार बनाते हो पका के या स्टीम करके, उससे कई ज़्यादा स्वादिष्ट भी होता है और long lasting भी होता है। आप लंबे समय तक इसको स्टोर कर सकते हो, ये जल्दी ख़राब नहीं होता है और इसमें तेल भी काफ़ी कम लगता है। सूखा अचार बन के तैयार होगा ये, तो इसे बनाना शुरू करते हैं। आंवले का अचार बनाने के लिए हमने आंवले ले लिए हैं, इनको अच्छे से धो लिया है हमने। कहीं पर से भी सड़े या दागी आंवले नहीं लेने हैं, फ्रेश आंवले हमने लेने हैं। इसको धो लिया है, धो के हमने पोंछ के सुखा लिया था। उसके बाद मैंने इसको धूप में रखा, या आप धूप में नहीं रखना चाहते तो आप पंखे में इसको सुखाएं। बिल्कुल भी गीले नहीं रहने चाहिए आंवले, कहीं पर भी आप आंवले में पानी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो अचार आपका ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, ख़राब हो जाएगा। और उसके बाद मैंने नमक और हल्दी इसमें डाल दी है। नमक और हल्दी हम बाद में भी ऐड करेंगे, तो आगे आपको बताऊंगी मैं कितना हमने डालना है। तो अभी आप ऐसे डाल लीजिए अंदाज से, इसको अच्छे से मिला लीजिए। अभी क्योंकि सूखे हैं आंवले तो इसमें पानी बिल्कुल नहीं है। तीन दिन के बाद आप देखेंगे इसमें काफ़ी सारा पानी आ जाएगा। और आप तीन दिन तक इसको एक प्लेट से ढक दीजिए, कपड़े से ना ढकें, प्लेट से ढक के तीन दिन तक ऐसे ही रहने दीजिए। बीच बीच में चलाते भी रहें। आप अभी रखेंगे तो पाँच छः घंटे बाद आप देखेंगे कि आपकी जो नमक और हल्दी है वो गीली हो जाएगी। धीरे धीरे करके इसमें काफ़ी सारा पानी हो जाता है, आप पलटते रहें बीच में। तो तीन दिन के बाद इसको आप छान लें। छानने के बाद आप इसको धूप में सुखा लें, क्योंकि मेरा बीच वाला वीडियो जो है वो डिलीट हो गया था। मैं धूप में सुखाने के बाद हमारे आंवले इस तरह के हो गए हैं, देखिए आप देख रहे हैं। बस इन आंवलों का हम बनाएंगे अचार, जो कि काफ़ी long lasting रहेगा और टेस्टी भी काफ़ी होगा। और इसमें काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट्स जो कि आंवले को पकाने से ख़त्म हो जाते हैं वो नहीं होंगे। तो आप इस इस तरीके से एक बार आंवले का अचार बनाइए, क्योंकि मैं मैंने नमक पहले भी डाल दिया था और अब भी डाल रही हूँ। नमक जो मैंने डाला था, जो आंवले ने पानी छोड़ा वो मैंने छान लिया है, तो नमक भी उसके साथ चला गया, इसलिए मैं अभी और नमक इसमें डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें। मैंने विनेगर डाला हुआ है, मैं सेब का सिरका डाल रही हूँ। आप इसमें नॉर्मल जो वाइट विनेगर आता है वो भी डाल सकते हो। और नमक के बाद विनेगर और हल्दी मैंने इसमें डाल दी है। ये है अजवाइन, और इसके अलावा अब मैं डालूँगी इसमें सौंफ। ये सारे मसाले और Amla मिलकर आपके डाइजेशन को काफ़ी इम्प्रूव करेंगे। और मैंने अब डाल दिया है जीरा और धनिया का पाउडर। इसके अलावा मैं इसमें डालूँगी यह है काला नमक। काला नमक डाल दिया है मैंने। आप देख रहे होंगे काफ़ी ये अच्छा रहेगा आपके पेट के लिए।
और ये लाल मिर्च है, मैंने दोनों तरह की लाल मिर्च इसमें डाली है, कश्मीरी लाल मिर्च और नॉर्मल वाली लाल मिर्च, जिससे कि इसमें तीखापन भी आए और इसमें कलर भी अच्छा आए। दोनों के लिए मैंने दोनों तरह की लाल मिर्च इसमें मिक्स कर दी है और ये डाल दिया मैंने हींग। और ये तेल मैं एक कटोरी फुल तेल डाल रही हूँ इसमें। तेल को मैंने गर्म नहीं किया है, कच्चा ही तेल है, सरसों का प्योर तेल है, कच्चा है, गर्म नहीं किया है मैंने, ऐसे ही मैंने इसमें डाल दिया है। और अब हम इसको मिक्स करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको, मसाले जिससे कि आंवले में अच्छे से कोट हो जाएं, उस तरह से हम इसको अच्छे से चलाएंगे, मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद हम अभी हम अपने जार में नहीं डालेंगे इसको, अभी हमने इसी बर्तन में, इसी चौड़े बर्तन में रहने देना है। अच्छे से मसाला मिक्स करने के बाद अब हमने इसमें एक कॉटन के कपड़े से इसके कढ़ाई के जो कढ़ाई या जो भी बर्तन आपका है उसके मुंह को बांध लें। अभी तक हमने प्लेट का ढक्कन लगाया था और अब हम कपड़े से करेंगे, क्योंकि इसमें जो भी मॉइस्चर होगा अधिक वो निकल जाएगा यदि हम कपड़े से इसको बांधेंगे तो। और पूरा एक दिन के बाद हमारे आंवले इस तरह के दिख रहे हैं। मैंने इसको अच्छे से फिर से मिला देंगे, क्योंकि आप इसको धूप में रख दें कपड़े से बांध के और उसके बाद आप डेली शाम को इस तरह से मिक्स कर दें। आप तीन चार दिन ऐसा करें जी, और इस तीन चार दिन के बाद आपका ये आंवले का अचार जो है वो बिल्कुल रेडी हो जाएगा। आप इसके बाद इसको एक ग्लास के जार में रखें, प्लास्टिक में ना रखें। कांच के जार को अच्छे से हिसाब से धो के सुखा के उसमें आप इसको रख दें। एयर टाइट होना ज़रूरी है। और ये आपका स्वादिष्ट आंवले का अचार, long lasting और टेस्टी और हेल्दी आंवले का अचार आपका रेडी है। तो आप इसी तरह से आंवले का अचार बनाएं। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अच्छी लगती है तो लाइक करिएगा और उनके साथ भी शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.